रादे रादे दोस्तों, आज हम आपको सनाएंगे गनेश जी और एक कंजूस औरत की कहानी अगर आपको हमारी कहानी पसंद आए, तो प्लीज हमारे चैनल अपनी संस्कीरती को लाइक करें, सबिस्क्राइब करें और शेयर करें एक औरत थी, उसे एक बच्चे को खाना खिलाना था, पर वे औरत बहुत कंजूस थी, उसने सोचा कि बहुत छोटे से बच्चे को खाना खिलाऊंगी, तो वे कम ही खाएगा इसलिए शाम को जहां बच्चे खेलते थे वे वहाँ पर गई और सबसे छोटे बच्चे को तलासने लगे क्योंकि वे तो यही सोच रही थी कि जितना छोटा बच्चा होगा उतना ही कम खाएगा अब गनेश जी ने उसे सबक सिखाने की सोची अब गनेश जी एक छोटे से बच्चे का रूप धारन कर लिके और उन बच्चों में आकर खेलने लगे जब उस औरत की नजर उस छोटे से बच्चे पर पड़ गई जो कि गनेश जी थे तो वे उससे बोली बेटा तुम कल मेरे घर खाना खाने आ जाना उस छोटे बच्चे के रूप में गनेश जी ने का ठीक है मा मैं जरूर आ जाओंगा अगले दिन जब गनेश जी छोटे से बच्चे के रूप में उसके घर गए तो उस औरत ने उसे बच्चे उस बच्चे रूपी गनेश भगवान को आसन पर बिठाया और उनके आगे एक ठाली में दो पूरी थोड़ा सा हलवा और थोड़ी से खीर परोस दी अब उन्हें उन्हें तो उसे फटा फट खा लिया और कहा मा और लाओ मैं तो अभी भूकाई हूँ अब जब भी हम किसी को खाना खिलाते हैं तो उसे बीच में भूका पेट नहीं भेज सकते तो इसलिए वह औरत बोली कि कोई बात नहीं बेटा मैं और लाती हूँ उसे भी खा गए गनेश जी और बोले मा अभी और भी भूका हूँ तो वह औरत और खाना लाती है और गनेश जी उसे भी खा जाते हैं अब वह औरत लाती जाती और गनेश जी खाते जाते जितना खाना उस औरत ने बनाया था गनेश जी वह सारा ही खाना खा गए और बोलते हैं कि मा मैं तो अभी भूका हूँ और लाओ तो मा जो थी वो औरत थी औरत बोलती है कि जितना खाना मैंने बनाया था तू तो वो सब खा गया तो गनेश जी बोलते हैं जो तेरे भंडार में मूंग रखे हैं वो लेया और जो चावल रखे हैं वो भी लेया तो अब औरत बड़ी अचंबे में आ गई की ये क्या बोल रहें तो उसने सोचा कि ऐसी ही बोल रहें और जाकर मों की जो भोरी थी वो भी उठागे जो चावल का कटा था वो भी उठालाई उसे भी गणेश झी खागए वो तो देखकर रोने लगी और रोती जाती और लाती जाती गणेश जी ने कहा जितना गुढ कर रखती जाती और गणेश बगवान सब खाते जाते गणेश जी कहते हैं घर में जो दाले रखी हैं वो भी लेया और वे दाले भी खा जाते हैं फिर कहते हैं घर में जो आटा रखा है वो भी लेया और आटा भी खा जाते हैं गणेश जी कहते हैं कि तुने जो बोरियों में ग्याहूं का बंडारन कर रखा है, वो भी लेया, अब वे औरत रोती जाती और लाती जाती, सोचती कि किस भूत परेद से मैं घर में ले आईयों, किस से मेरा पाला पड़ गया, इसको मैंने छोटा बच्चा समझ कर लाई थी, कि कम खाएगा, लेकिन यह तो कुम्ब करन राक बच्चस से भी जायदा खाता है, और वे बैठकर रोने लगती है, जब उसके घर में अनका एक दाना भी नहीं बचता है, तो गनेश जी परगट हो जाते हैं, और कहते हैं, देख, तू कितनी कंजूस है, तुझे एक बच्चे को खाना खिलाना था, उसमें भी तू सबसे चोटा बच्चा ढूंड के लई, इसलिए मैंने तेरे को सबक सिखाने के लिए ऐसा किया, अब वे और अपने कंजूस वेवार के लिए गनेश जी से माफी मांगने लगी, क्योंकि अब उसकी समझ में आ गया था, कि गनेश जी ने जितना उसका सामान खाया, उसका चोगु नो कर्चा कर हो गए अंधन के बंडार भर गए, हे गनेश भगवान, जैसे आप उसकंजूस ओरत पर महरवान हुए, ऐसे ही काहनी कहने वाले, और सुनने वालों पर अपनी किर्पा बरसाना, बोलो गनेश भगवान की जैए।